नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी चमत्कारी चीजों के सेवन की विधि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों यदि आप इनका सेवन हर रोज करेंगे तो दोस्तों जो इंसान चल फिर भी नहीं सकता था ना, वो भी दौड़ने लगेगा। दोस्तों वात रोग चाहे किसी भी प्रकार का हो, ये वात रोगों को बिल्कुल जड़ से ठीक कर देगी। जोड़ों का दर्द, घुटनों का, कंधे, कमर, हाथ, यानी किसी भी प्रकार का हड्डी में दर्द हो, कैल्शियम की कमी हो, शरीर में कमजोरी हो, गठिया का दर्द हो, हर तरह के दर्द का ये रामबाण इलाज है। शरीर की बंद नसों को खोल देगा, नसों की ब्लॉकेज का भी एक कारगर इलाज है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस नुस्खे, जिस सामग्री की बात कर रहे हैं, उसमें दोस्तों जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों लहसुन। और दोस्तों लहसुन खाने के फायदे कौन नहीं जानता। दोस्तों लहसुन आपके पाचन को मजबूत करती है, शरीर को डिटॉक्सीफाई करती है, यानी कि डिटॉक्सीफाई ड्रिंक बनाती है, डायबिटीज को रोकने में आपकी मदद करती है और यदि आपको पहले से डायबिटीज है तो उसको कंट्रोल करने में आपकी मदद करती है। डायबिटीज की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन है को उनसे आपको बचाने में आपकी मदद करती है। टीबी जैसी बीमारियों को दूर करने में आपकी मदद करती है। सर्दी खांसी को भगाती है, छाती में जमा कफ को बाहर निकालती है, बुरे कोलेस्ट्रॉल को दूर करती है, जिससे कि आपको हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉकेज ना हो और आप दिल की बीमारियों से बचे रहें। आंखों को मजबूत बनाती है, आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करती है। किडनी के संक्रमण में भी बहुत कारगर दवा की तरह काम करती है। और जो अगली इसमें सामग्री है वह है दोस्तों हल्दी। और दोस्तों हल्दी में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक गुण होते हैं, इसलिए तो हल्दी का प्रयोग बहुत अधिक किया जाता है। दोस्तों टाइप 2 डायबिटीज के मरीजों के लिए तो हल्दी एक वरदान की तरह काम करती है। वैसे दोस्तों कच्ची हल्दी आपके लिए बहुत अधिक फायदेमंद होती है, क्योंकि कच्ची हल्दी में गुण बहुत अधिक होते हैं। वैसे भी दोस्तों आप कभी भी प्रयोग करें तो आपको कच्ची हल्दी का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि कच्ची हल्दी आपके लिए बेहतर होती है। उसके यानी कि जो उसकी पावर होती है ना वो अधिक होती है। पर यदि आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तब आप इसके पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि आज की इस वीडियो में मेरे पास कच्ची हल्दी नहीं थी तो मैंने इसके पाउडर का प्रयोग किया है। वैसे अगर आपके पास कच्ची हल्दी अवेलेबल हो सके तो आपने कच्ची हल्दी का ही प्रयोग करना है। और दोस्तों कच्ची हल्दी के गुण इस पाउडर से बहुत अधिक होते हैं, वो आपके पूरे शरीर को निरोगी बनाने का काम करते हैं। दोस्तों हल्दी के सेवन से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, इम्यून पावर बढ़ती है, जिससे कि आप सर्दी खांसी जैसी बीमारियों से बचे रहते हैं। दोस्तों हाथ पैरों में यदि आपकी सुन्नपन की समस्या है या हाथ पैरों में दर्द रहता है तो उसके लिए भी हल्दी एक कारगर दवा की तरह काम करती है। हल्दी किसी भी चोट को भरने में तेजी से काम करती है, क्योंकि हल्दी में मौजूद कुरकुमिन की वजह से आप जोड़ों के दर्द, सूजन, इन सब से बचे रहते हैं और आपको दवाइयों के लेने की जरूरत नहीं पड़ती। दोस्तों हल्दी आपके शरीर को डिटॉक्स करने का काम भी करती है। तो देखा दोस्तों हल्दी कितनी चमत्कारी है, आपके ब्लड को भी साफ करती है और यदि आपका ब्लड साफ होगा तो आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आता है। दोस्तों आपने इन दो सामग्रियों का प्रयोग करना है, तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इनका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, लहसुन की 4 से 5 कली लेनी है, जैसे कि ये हमने ले ली। अब आपने इनको छीलकर साफ कर लेना है।
जैसे कि ये हमने छील ली। अब दोस्तों आपने इनको कूट लेना है और कूट कर इनका पेस्ट बना लेना है, जैसे कि ये हमने इन 4 से 5 कलियों का पेस्ट बना लिया। ये हमारा पेस्ट रेडी हो गया। अब आपने एक गिलास दूध लेना है और उस दूध को किसी एक बर्तन में डाल देना है, फ्राई पैन में, जैसे कि हमने डाल दिया। अब आपने इसमें जो 4 से 5 कलियां लहसुन की कूटी थी उनके पेस्ट को इसमें डाल देना है, जैसे कि हम डाल रहे हैं। अब आपने इसमें जो आधे से पौना छोटा चम्मच हल्दी पाउडर का डाल देना है, जैसे कि मैंने डाल दिया। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आपने उसको कूट कर डाल देना है, जैसे कि हमने पहले आपको कूट कर दिखाई थी। अब दोस्तों आपने इस दूध को आग पर उबलने के लिए रखना है और आपने इस दूध को लगातार 3 उबाल देने हैं और जैसे ही आपके 3 उबाल आ जाएंगे तो दोस्तों आपका नुस्खा रेडी है। अब आपने इसको एक गिलास में डालना है और बिना छाने ही सेवन करना है। इस बात का दोस्तों विशेष ध्यान रखिए कि आपने इसको बिना छाने ही सेवन करना है। आप इसमें अपने स्वाद के लिए गुड़ भी मिला सकते हैं, शहद मिलाना चाहे तो शहद भी मिला सकते हैं, पर दोनों चीजें आपने आग से उतार कर ही मिलानी है। और दोस्तों आपने इसको गट गट करके पी जाना है। और दोस्तों ये ड्रिंक आपने पी और आपके शरीर की बीमारियों का अंत शुरू हो जाएगा। दोस्तों 10 दिन में आपको चमत्कारी नतीजे मिलेंगे, आपका पूरा शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी, डायबिटीज की बीमारी कंट्रोल में रहेगी, पेट के रोगों से आपको निजात मिल जाएगी, वात रोग आपके सही हो जाएंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।